दोस्तों ये है हमारे पास Asus Zenfone Max Pro M1 और मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ Pixel Plus UI version 3.8। और आजकल मैं ना इस रोम को कुछ ज़्यादा ही पसंद करने लगा हूँ क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगने लगी है। तो आज मैं आपको इस रोम के बारे में पूरा डिटेल में रिव्यू दूंगा। चैनल पे नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगे। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, बंदा तुरंत हाजिर हो जाएगा आपकी हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करें रोम की तो वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और फास्ट आपको देखने को मिलेगा। बात करें अबाउट सेक्शन की तो यहाँ पर एंड्रॉयड 11 पे रोम रन कर रहा है। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है अगस्त का। यहाँ पे जो पफ प्लस का कर्नल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बात करें अगर गीक बेंच 5 स्कोर की तो वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। जो स्कोर है वो सिंगल कोर 273 देखने को मिलेगा, जो मल्टी कोर है 1080। ओके, यहाँ पे कस्टम कर्नल फ्लैश करोगे तो इससे अच्छा स्कोर भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करें सीपीयू थ्रोटलिंग की तो वो आपको कुछ 75% देखने को मिल जाएगा मैक्स परफॉर्मेंस। और बात करें डीआरएम इन्फो की तो यहाँ पे लेवल 3 का सपोर्ट है, लेवल 1 का होता तो काफ़ी अच्छा होता, एचडी कंटेंट वगैरह एंजॉय कर पाते। बात करें रैम मैनेजमेंट की, वो भी बहुत अच्छी देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर मैं बाकी ऐप्स को एक बार क्लोज करके आपको दिखा देता हूँ रैम मैनेजमेंट। तो मतलब रैम मैनेजमेंट ना मुझे ठीक लगी है, सही लगी है, कोई दिक्कत मेरे को यहाँ पे फेस करने को नहीं मिला है, ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको कुछ फीचर्स चेक करवा देता हूँ। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको जो लॉन्चर देखने को मिलेगा वो है पिक्सल लॉन्चर। और यहाँ पे हम चलते हैं पिक्सलाइजर में और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलेगी। और यहाँ पे हम चले जाते हैं तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो स्टेटस बार में आपको double tap to wake, double tap to sleep जो है वो देखने को मिलेगा, जो कि परफेक्टली वर्क कर रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हो काफ़ी सेंसिटिव है, बहुत ही बढ़िया वर्क कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे फोर जी आइकन वगैरह इनेबल कर पाओगे, बैटरी इंडिकेटर में आप परसेंट वगैरह दिखा पाओगे, पोर्ट्रेट वगैरह सर्कल वगैरह रख सकते हो, बैटरी स्टाइल। और यहाँ पर आप नेटवर्क इंडिकेटर वगैरह इनेबल कर सकते हो, नेटवर्क स्पीड वगैरह देख सकते हो उससे। यहाँ पे टाइल्स जो है पोर्ट्रेट में वगैरह आप जो है कॉलम रोज़ वगैरह जो है उसके सेट कर सकते हो, टाइल्स बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो। लॉक स्क्रीन की बात करें तो डबल टैप टू स्लीप वगैरह मैंने चेक करवा दिया था। जो स्क्रीन ऑफ एनिमेशन होता है वो सीआरटी टाइप वगैरह रख सकते हो। और यहाँ पे पावर मेनू की बात करें तो एडवांस रीबूट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप इनेबल कर सकते हो। यहाँ पर आपको स्वाइप बटन्स वगैरह देखने को मिलेगा। जो कॉल होता है वो vibrate on connect, vibrate on disconnect वगैरह देखने को मिलेगा। वॉल्यूम पैनल स्टाइल आप चेंज कर पाओगे। ऑक्सीजन ओएस है, MIUI कॉम्पैक्ट है, प्रोजेक्ट 404 है, इस तरह के आपको काफ़ी वॉल्यूम पैनल स्टाइल देखने को मिलेंगी। गेम मोड यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं कुछ और चीज़ों की। यहाँ पे बात करें बैटरी बैकअप की तो बैटरी बैकअप जो है वो भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी आपको। और उसके बाद यहाँ पे आपको स्मार्ट कट ऑफ का ऑप्शन वगैरह देखने को मिलता है, बैटरी टेम्परेचर वगैरह देख सकते हो। डिस्प्ले की बात करें, डार्क थीम, नाइट लाइट वगैरह वगैरह जो कुछ भी है सब कुछ परफेक्टली वर्क करता है। लेकिन यहाँ पर एक फंडा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये ऐसे कुछ कभी-कभी ये सेटिंग्स जो है ना क्लोज हो जाती हैं, तो इस बात को ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। बाकी सब मस्त है, कोई दिक्कत नहीं है।
उसके बाद यहाँ पर मैं एक बार स्टाइल्स एंड वॉलपेपर चेक करवा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप काफ़ी कस्टमाइजेशन कर सकते हो लिमिट में, तो फॉन्ट्स वगैरह, आइकन वगैरह, ठीक है, कलर वगैरह, उनका स्टाइल वगैरह, ये वगैरह आप सेट कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पर आपको ग्रिड्स वगैरह देखने को मिलेगी, एक वॉलपेपर देखने को मिलता है और क्लॉक्स जो है काफ़ी सारे देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मैं Pixel Plus Ui का क्लॉक सेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे फॉन्ट साइज़, डिस्प्ले साइज़ वगैरह जो है आप सेट कर पाओगे। और यहाँ पे जो है फुल 180 का ऑटो रोटेशन सपोर्ट है बिना कोई दिक्कत के। और यहाँ पे हम चलते हैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन में, तो यहाँ पे साउंड क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है, कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। और उसके बाद सिक्योरिटी की बात करें, fingerprint, face unlock, app locker, जो सभी चीज़ें वर्क कर रही है बिल्कुल मस्त, कोई दिक्कत नहीं है। गेस्चर्स की बात करें तो यहाँ पर आपका जो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है। और हाँ, यहाँ पर लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे क्विक टॉर्च का ऑप्शन भी आपको बिल्कुल वर्किंग में देखने को मिलेगा। आप इस तरह से आप पावर की को होल्ड करके रखते हो तो आपका टॉर्च वगैरह इनेबल हो जाता है बिना कोई दिक्कत के। और यहाँ पर ना आप सिस्टम नेविगेशन कीज़ या फिर गेस्चर यूज़ कर सकते हो। फिर से वही सेटिंग वाला फंडा आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ कुछ सेटिंग्स इनेबल करते हो ना तब होता है। और यहाँ पे जी कैम वगैरह परफेक्टली वर्क कर रहा है, फोटो कैप्चरिंग, वीडियो रिकॉर्डिंग सभी चीज़ें मस्त हो रही है बिना कोई दिक्कत के। 8.1 मैं यूज़ कर रहा हूँ जी कैम, ठीक है। मैं सभी जो वीडियोस वगैरह होती हैं इसी से रिकॉर्ड करता हूँ, तो यहाँ पे मेरे को सभी मतलब लगभग जो कुछ भी प्रॉब्लम्स है वो पता चल जाती है लगभग। और यहाँ पर जो सी लिनक्स है वो आपको इन्फोर्सिंग देखने को मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर एक बार सेफ्टी नेट चेक कर लेते हैं। जो सेफ्टी नेट था वो डिफ़ॉल्ट भी पास है आउट ऑफ बॉक्स, और रूट करना चाहते हो तो रूट करने के बाद मैजेस को हाइड कर देना तो भी पास देखने को मिलेगा आपका सेफ्टी नेट, जो कि बहुत अच्छी बात है। जो ऐप ओपनिंग है वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो जैसे आप देख पा रहे हो जो ऐप ओपनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलेगा। हालांकि मेरा थ्री जी बी वेरिएंट है, फिर भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई है इस रोम में, काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा है रोम। यहाँ पर आपको ना कोई ग्लिच लैग जैसी भी चीज़ें कुछ फेस करने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आप सिलेक्ट वगैरह कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, रोम आप यूज़ कर सकते हो, मस्त रोम है, ठीक है। गेम प्ले भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएंगी इसमें, तो ये भी बात अच्छी है। तो आप ट्राई करके देखना इस रोम को। मुझे पर्सनली ये रोम ज़्यादा पसंद आती है, और क्योंकि इसमें ना मतलब कस्टमाइजेशन भी मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है, तो ये रोम बढ़िया लगती है मुझे। यहाँ पर आपका गूगल फीड वगैरह जो है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है। हे गूगल, ओके गूगल जो है वो भी परफेक्टली वर्क कर रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो।